नमस्कार, जय जोहार, मैं कोमल साहू स्वागत करता हूं आप सभी का competition Community के इस ई लर्निंग प्लेटफॉर्म में, जहां पर आज हमारे चर्चा का, हमारे मंथन का एक विषय है जिसे हम बोल रहे हैं chhattisgarh CGPSC में मेंस आंसर राइटिंग। अगर बात किया जाता है मेंस आंसर राइटिंग का, तो हर आप देख रहे होंगे competition Community के इस यूट्यूब चैनल में बहुत सारे अलग अलग टीचर आ रहे हैं और अपने अपने सब्जेक्ट का अपने अपने जो पार्ट है उसको अपन डील करते करते जा रहे हैं, जिसमें मैं आपके लिए पेपर थ्री पार्ट थ्री को आपके लिए डील कर रहा हूं। अब देखिए, इससे पहले हमने तीन और वीडियो बनाया था, उसमें हमने देखा था कि किस प्रकार अपन chhattisgarh से इतिहास से प्रश्न आ रहे हैं, चाहे वो दो नंबर के प्रश्न हो, चार नंबर के प्रश्न हो, आठ नंबर के प्रश्न हो या फिर आपके लिए पंद्रह नंबर के प्रश्न। ये मेरा आपके लिए चौथा और अंतिम वीडियो है CGPSC Mains आपके लिए writing series, answer writing series का। देखिए आज के इस वीडियो में क्या क्या चीज़ों पे बात होने वाली है, अपन इसके लिए बात कर लेते हैं। सबसे पहले अपन 1920 से स्टार्ट करेंगे और उन्नीस सौ सैंतालीस के बीच में जितने घटनाएं घटित हुई है जो हमारे पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, हम उन सभी चीज़ों के ऊपर क्या करेंगे, बात करेंगे। देखिए सबसे पहला प्रश्न लेते हैं बिना किसी विलंब के, बिना किसी देर के। देखिए अब पहला प्रश्न क्या लिखा है, राजनांदगांव के बीएनसी मिल में मजदूरों के प्रथम हड़तालों हड़ताल के कारणों की विवेचना कीजिए। बोल रहे हैं डिस्कस करना है व्हाट आर दी रीजंस जिसके वजह से क्या हुआ था, बीएनसी आपके लिए मिल मजदूर में स्ट्राइक हुआ था या हड़ताल हुआ था, अपन को उसके लिए बात करनी। देखिए जी, अगर अपन बात करते हैं बीएनसी मिल, तो बीएनसी मिल हमारे लिए कब आया था, 1892 में आया था। 1892 में आपके लिए बम्बई के जेके मैकवेथ ब्रदर्स द्वारा इसको स्थापित किया गया, स्टेब्लिश किया गया। 1894 तक क्या हुआ, ये स्टैब्लिश हुआ और वहाँ पे पहली बार प्रोडक्शन चालू हुआ या प्रथम उत्पादन यहाँ चालू हुआ। ये 1987 तक क्या हुआ आपके लिए, 1897 तक क्या हुआ, लगातार तीन साल घाटे में रहा प्रोडक्शन के बाद। उसके बाद जेके मैकवेथ ब्रदर्स ने सोचा कि अब हम इसको क्या कर दे, सेल कर दे। और जब उनको बेचते हैं तब वही जो आपके लिए सीपी मिल्स करके जब वो 1892 में स्थापित किए रहते हैं उसको बम्बई कोलकाता के लोग लेते हैं। जब उसको कलकत्ता के मालिक लोग लेते हैं उसको, तो उसका नाम सीपी मिल से चेंज करा के क्या कर देते हैं, बीएनसी मिल। ये तो बात हो गई बीएनसी मिल का। लेकिन यहाँ प्रश्न पूछ रहा है कि प्रथम मिल मजदूर आंदोलन के आपके लिए हड़ताल जो हुआ था उसके कारणों की विवेचना कीजिए या फिर उसको डिस्कस करना है कि क्यों वो हुआ था। देखिए सबसे पहले तो हमको याद रखना है कि यहाँ पे ये आपके लिए स्थान कौन सा है, तो स्थान है हमारे लिए कौन सा आपके लिए बीएनसी मिल। बीएनसी मिल कौन सा जगह आपके लिए, राजनांदगांव। मैं पहले पॉइंट को डिस्कस कर देता हूँ, देन अपन देखेंगे कि इसको लिखना कैसे। दूसरा अपन यहाँ पे नेतृत्वकर्ता देख ले, लीडर देख लें, तो लीडर है हमारे लिए यहाँ पे कौन आपके लिए, ठाकुर प्यारे लाल सिंह, ठाकुर प्यारे लाल सिंह।
अगर अपन देखें कि इसमें इसके सहयोगी, इसके हेल्पर कौन कौन थे, तो इनके सहयोगी दो लोग थे। पहले शंकर जी को याद रखना, दूसरा याद रखना अपन को शिव जी को। तो याद रखना यहाँ से क्या शंकर खरे, और दूसरा याद रखना यहाँ से क्या मास्टर शिवलाल। तो ये अपन को इनको याद रखना है जी, शंकर खरे जी को और मास्टर शिवलाल को। अब देखिए इसमें ये दोनों क्या रहते हैं, इनके सहयोगी रहते हैं, और ये तीनों को मिलके क्या करते हैं, मजदूरों की बातें रखते हैं। मजदूर सुबह पाँच बजे आते हैं काम में और शाम को छह बजे इनकी छुट्टी होती है। मतलब ये लगातार तेरह घंटा काम कर रहे हैं, लगातार। अब ये तेरह घंटे लगातार काम करते हैं तो इसी के वजह से क्या होता है, स्ट्राइक। तो ये मेन कारण होता है। फिर इनके यहाँ पे क्या होती है, तीन मांगे होती है। तीन मांगे ये रहती है। सबसे पहले तो ये जो इनकी कार्य अवधि है, कार्य अवधि या वर्किंग जो टाइम है वो आपके लिए क्या किया जाए, कम कर दिया जाए, और तेरह घंटे से घटा के कितना किया जाए आपके लिए, आठ घंटे किया जाए, पहला मांग। दूसरा मांग इनका ये रहता है कि दूसरा ये इनकी वेतन में वृद्धि हो, वेतन में वृद्धि मतलब इनके सैलरी में इंक्रीमेंट हो, ये इनकी मांग रहती है। और तीसरा ये रहता है कि इनके कार्य स्थल में, कार्य स्थल मतलब इनका जो वर्किंग कंडीशन है उसमें क्या किया जाए, सुधार किया जाए। जैसे मान के चलो कोई कोचिंग है, वो कोचिंग एकदम बीचों बाजार में क्या हो जाएगा, चालू कर जाए, बच्चे चले जाएंगे, पढ़ पाएंगे क्या नहीं। तो जहां पे आप काम करोगे वहां का कंडीशन अच्छा होना चाहिए, तो कार्य स्थल में सुधार की मांग की जाती है। तुरंत मिल मजदूर वाले तो मानेंगे नहीं, तो ये क्या होता है, ये लगातार <coughs> लगातार छत्तीस दिन, लगातार छत्तीस दिन क्या चलता है, ये आपके लिए आंदोलन चलता है। और लगातार छत्तीस दिन ये आंदोलन चलता है, उसके बाद क्या होता है, ये सफल जो है, जो आंदोलन होता है ये क्या होता है, सफल होता है। और जब ये आंदोलन सफल होता है तो सफल होने के बाद क्या किया जाता है, इनकी जो कार्य अवधि है तेरह घंटे से घटा के आठ घंटे की जाती है, इनकी वेतन में वृद्धि की जाती है, सैलरी में इंक्रीमेंट किया जाता है, और इनका जो वर्किंग कंडीशन या जो कार्य स्थल होता है उसमें सुधार किया जाता है। तो इस प्रकार से था। देखिए अभी तक पिछले दस साल के आप अगर CGPSC Mains पेपर देखेंगे, जिसमें आप इतिहास देखेंगे, chhattisgarh ka itihas देखेंगे, तो उसमें ये प्रश्न लगातार तीन बार आया। अब देखिए हमको पता है कि chhattisgarh में जो मिल मजदूर आंदोलन हुआ है वो कितने बार हुआ है, आपके लिए तीन बार हुआ है। हालांकि तीनों के तीनों बार यही प्रश्न पूछा है, लेकिन आपको दूसरा और तीसरा मिल मजदूर आंदोलन भी याद करना है, क्योंकि प्राथमिकता में देखा जाए तो बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से आपको प्रश्न बनने ही बनने हैं। क्लियर जी? तो देखिए कभी भी किसी भी चीज को लिखेंगे तो सबसे पहले स्थान बताएंगे कि वो आपके लिए आंदोलन कहाँ हुआ है। दूसरा अगर कोई नेतृत्व करता है तो ये बताए कि नेतृत्व करता कौन है। तीसरा बताए कि उनकी मांगे क्या है, तो मांग किस कारण से हुआ। चौथा वो सफल हुआ कि नहीं हुआ, अगर वो चला तो कितने दिन चला, और उनके बीच क्या समझौता क्या संधि हुआ करके। तो ये देखना जब ये लगातार क्या होता है, छत्तीस दिन चलता है। तो इसी पे राष्ट्रीय मिल मजदूर संघ के आपके लिए क्या होते हैं, एक सदस्य रहते हैं, नाम रहता है उनका वी वी गिरी जी। तो ये वी वी गिरी जी का क्या होता है, छत्तीसगढ़ आगमन होता है। और यही क्या करते हैं आपके लिए समझौता कराते हैं मजदूरों के बीच, और जो मजदूर आपके लिए मिल प्रबंधन है या मिल मैनेजमेंट है, मिल प्रबंधन और आपके लिए मजदूरों दोनों के बीच आपके लिए जो समझौता का या कॉन्ट्रैक्ट का या ट्रीटी का काम कराते हैं वो कौन को, कौन करवाते हैं आपके लिए, वी वी गिरी जी के द्वारा। ठीक है जी, आगे बढ़े। अब देखिए अगला अगला सवाल है हमारे लिए क्या, असहयोग आंदोलन के प्रभाव का वर्णन कीजिए। देखिए ये प्रश्न आपको दो नंबर में पूछा गया, लेकिन ये प्रश्न आपको चार नंबर में भी पूछ सकता है, ये आपको आठ नंबर में भी, और ये आपको पंद्रह नंबर में भी पूछा जा सकता है। तो अपन को इसको देखते देखते चलना है कि ये प्रश्न कैसे लिखे। देखिए अभी तो मैं दो नंबर में सेट कर रहा हूँ, इसके बाद उसको चार नंबर में भी देखेंगे, आठ नंबर में भी देखेंगे और पंद्रह नंबर में भी देखेंगे। ऐसे प्रश्न आपके लिए इंपॉर्टेंट होते हैं कि कैसे प्रश्नों को आपके लिए बड़ा बनाया जाए। अब देखिए आप अगर अठारह सौ सत्तावन के क्रांति के बाद देखें तो सर ये पंद्रह नंबर के प्रश्न कहाँ कहाँ से आ सकते हैं। देखिए मैं पहले आपको इसी को डिस्कस कर देता हूँ। पंद्रह नंबर के क्वेश्चन आपको अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई है या रिवॉल्ट ऑफ 1857 है, यहाँ से आपको एक क्वेश्चन पंद्रह नंबर बनता है। उसके बाद सीधा बनता है आपको कहाँ पे, 1920 में असहयोग आंदोलन, असहयोग असहयोग आंदोलन से। उसके बाद <clears throat> याद रखना अपन को तीसरा ये पूछता है 1930 से, मतलब नॉन कॉपरेटिव मूवमेंट से होता है। उसके बाद आपके लिए सविनय अवज्ञा आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन, यहाँ से आपको प्रश्न बनता है पंद्रह नंबर का। उसके बाद पंद्रह नंबर का प्रश्न बनता है आपको उनको 1940 के व्यक्तिगत सत्याग्रह से, व्यक्तिगत सत्याग्रह। उसके बाद आता है आपके लिए भारत छोड़ो आंदोलन 1942, भारत छोड़ो आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन, ये यहाँ से आते हैं जी आपके लिए प्रश्न। ये पूरे सेक्शन है जहां से आपको पूछते हैं। अब देखिए ये असहयोग आंदोलन को देखोगे तो इसी टाइम में हमारे यहाँ छत्तीसगढ़ में क्या हुआ है, कंडेल नहर सत्याग्रह। तो कंडेल नहर सत्याग्रह आपको पूछा जा चुका है पहले से, कंडेल नहर सत्याग्रह। यहाँ से आप देखोगे तो आपको शहीद वीर नारायण या फिर सोना खान विद्रोह को पूछा जाता है बार बार, सोना खान विद्रोह को। देखिए आप देखोगे सविनय अवज्ञा आंदोलन, तो इस टाइम में राज्य में बहुत सारे जंगल सत्याग्रह हुए। जंगल सत्याग्रह को अभी पंद्रह नंबर में नहीं पूछा है, लेकिन वो आपको आठ नंबर में जंगल सत्याग्रह को पूछेगा। अगर पंद्रह नंबर में प्रश्न पूछेगा तो सीधा पूछेगा कि छत्तीसगढ़ में सविनय अवज्ञा आंदोलन के प्रभावों को लिखिए। जब उसके प्रभाव को पूछेगा तो हम प्रभाव को लिख सकते हैं, ठीक है जी। उसके बाद लिखा है आपके लिए क्या, व्यक्तिगत सत्याग्रह। तो <clears throat> ये व्यक्तिगत सत्याग्रह को भी पूछा है आपके लिए पंद्रह नंबर में, ये प्रश्न पूछा गया। और ये आपको प्रश्न पूछा है छत्तीसगढ़ में भारत छोड़ो आंदोलन। अगर ये भारत छोड़ो आंदोलन के प्रभाव को डायरेक्ट पूछेगा तो पंद्रह नंबर में पूछता है, लेकिन अगर वो जगह दे देगा आपके लिए कौन सा, रायपुर, वो जगह दे देगा आपके लिए कौन सा दुर्ग, वो जगह दे देगा आपके लिए कौन सा आपके लिए बिलासपुर। तो अगर इन स्थानों को वो देता है तो यहाँ से वो दो नंबर, चार नंबर, आठ नंबर, दो नंबर, चार नंबर, आठ नंबर, दो नंबर, चार नंबर और आठ नंबर, यहाँ से ऐसे भी प्रश्न बनते हैं। तो हमको प्रश्न की प्रकृति को देखते देखते चलना है कि कहाँ से कैसा प्रश्न आपको पूछा जा सकता है। देखिए अब हम लोग चलते हैं असहयोग आंदोलन के दौरान छत्तीसगढ़ में इसके प्रभाव। देखिए अब जब असहयोग आंदोलन चला तो असहयोग आंदोलन आया कब आपके लिए? जब प्रथम विश्व युद्ध खत्म होता है उसी के बाद आता है रोलेट एक्ट, उसी के बाद आता है खिलाफत आंदोलन, और उसी के बाद होता है आपके लिए क्या, जलियांवाला बाग नरसंहार। तो ये जब तीनों चीज होता है तो गांधी जी क्या करते हैं, इसके अपोजिशन पे आ जाते हैं कि इनके अंग्रेजों के, और वो बोलते हैं कि अब मैं अंग्रेजों को क्या नहीं करूंगा, सपोर्ट नहीं करूंगा, उनको सहयोग नहीं करूंगा, तभी उसको क्या बोलते हैं, असहयोग आंदोलन। अब गांधी जी सबसे पहले इसी में क्या करते हैं, उनकी एक उपाधि थी केसर हिंद, तो केसर की हिंद की उपाधि को क्या कर देते हैं, वो त्याग कर देते हैं। तो यहाँ पे क्या चालू होता है, उपाधियों का अंत पहला, तो ये उपाधियों का अंत चालू होता है। दूसरा हम देखते हैं कि इसी में क्या होता है, वकालत छोड़े जाते हैं, तो वकालतों का त्याग, वकालतों का त्याग किया जाता है। तीसरा क्या होता है, इसी में आपके लिए <coughs> सरकारी सेवाओं का, सरकारी सेवाओं का त्याग किया जाता है, सरकारी सेवाओं का त्याग अगर हम देखें तो। उसके बाद क्या होता है हमारे पास आपके लिए राष्ट्रीय विद्यालयों की स्थापना होती है, विद्यालयों की स्थापना। इसी में आप देखोगे तो आपके लिए राष्ट्रीय पंचायतों की स्थापना होती है, राष्ट्रीय पंचायतों की स्थापना, ये होता है कि नहीं होता जी। उसके बाद याद रखना है हमको छठवां, तो ये आपको उपाधियों का अंत। उसके बाद होता है हमारे पास इसी में क्या, खादी प्रचार, खादी प्रचार प्रसार। उसके बाद होता है हमारे पास इसी में क्या, गोवध निषेध कार्यक्रम, गोवध निषेध कार्यक्रम। और हमारे पास इसी में होता है अस्पृश्यता, अस्पृश्यता निवारण। उसके बाद होता है इसी में क्या आपके लिए मद्यपान निषेध, मद्यपान निषेध कार्यक्रम। ये हमारे पास बहुत सारे कार्यक्रम चलते हैं। अगर आपको छत्तीसगढ़ में डायरेक्ट दो नंबर में पूछा जाए तो हम ये लिख सकते हैं कि 1920 के असहयोग आंदोलन के दौरान छत्तीसगढ़ में उपाधियों का अंत किया गया, वकालत का त्याग, सरकारी सेवाओं का त्याग, राष्ट्रीय विद्यालयों की स्थापना, राष्ट्रीय पंचायतों की स्थापना, खादी प्रचार प्रसार, गोवध निषेध, अस्पृश्यता निवारण, मद्यपान निषेध। और एक चीज होता है वो होता है आपके लिए क्या, जिला परिषद का बहिष्कार, जिला <clears throat> परिषदों का के पहले सॉरी का बहिष्कार एवं बाइकआउट कर देते हैं, एवं आपके लिए निर्वाचन का बहिष्कार, निर्वाचन का बहिष्कार। ये बहुत सारे मोमेंट होते हैं हमारे लिए। देखिए अब अगर इसी प्रश्न को हमको किसमें चार नंबर या आठ नंबर में पूछा जाए तो कैसे डील करें, तो सबसे पहले ये उपाधियों का अंत अलग से आपको दो नंबर में पूछा है, उपाधियों का अंत, तो ये हमको याद रखना है उपाधियों का अंत। ये ये उपाधियों का अंत, उपाधियों का अंत में सबसे पहले क्या होता है आपके लिए राय साहब, राय साहब की उपाधि सबसे पहले तोड़ी जाती है, तो इसमें हमारे पास वामन राव लाखी, वामन राव लाखी जी ने सबसे पहले क्या किया आपके लिए, इस पद को छोड़ा, तो जनता के द्वारा इनको क्या लोकप्रिय की उपाधि दी गई, लोकप्रिय की उपाधि, तो ये अपन को याद रखना। उसके बाद अगर देखा जाए दूसरा, दूसरा तो पहले हो गया राय साहब, दूसरा दूसरा अपन को याद रखना। अब देखो इसी में, इसी में हमारे पास कौन होते हैं, कल्याण जी होते हैं, इसी में होते हैं हमारे लिए मोरारजी थैंकर होते हैं, मोरारजी थैंकर। इसी में हमारे पास कौन रहते हैं, सेठ गोपी किशन, सेठ गोपी किशन। ये चारों क्या करते हैं, राय साहब की उपाधि तोड़ते हैं। दूसरा अगर दूसरा देखा जाए तो आपके लिए राय बहादुर, तो राय बहादुर की उपाधि कौन तोड़ते हैं, नागेंद्र नाथ डे, नागेंद्र नाथ डे। उसके बाद अगर तीसरा देखा जाए तो तीसरा हमारे पास क्या होता है, खान साहब। ये खान साहब की जो उपाधि है, खान साहब हो गए, खान साहब, ये इनका कौन तोड़ते हैं, काजी शमशेर खान। ये ये तीनों को, ये आपको दो नंबर में ऑलरेडी प्रश्न पूछा हुआ है कि छत्तीसगढ़ में जो उपाधियों का अंत हुआ है उनको आप उन उनके बारे में लिखिए, तो इतना आपके लिए उपाधियों का अंत होता है। अब देखिए दूसरा दूसरा हम लोग क्या बोले थे, वकालतों का त्याग। अब देखिए वकालतों का अगर त्याग देखा जाए आपके लिए, वकालतों का वकालतों का त्याग, ये वकालतों का त्याग याद रखना। ये वकालतों के त्याग में आप देखोगे सबसे पहला जगह अपन लेते हैं रायपुर। ये रायपुर आर से चालू हो रहा है तो यहाँ पे भी आर आर से लोग रहते हैं, तो पहले याद रखना यहाँ से रविशंकर या पंडित रविशंकर शुक्ल। दूसरा दूसरा अपन को आर आर से याद रखना यहाँ से क्या, रामदयाल तिवारी, रामदयाल तिवारी। दूसरा अपन को याद रखना यहीं से राम नारायण तिवारी, राम नारायण तिवारी। उसके बाद याद रखना एक और आर आर से और याद रख सकते हैं, या यादव, यादव तो नहीं होगा ये राव, तो यादव राव देशमुख। <clears throat> ये हमको चार लोगों को याद रखना है, कहाँ से, रायपुर। दूसरा दूसरा जगह हम ले लोग ले ले कहाँ पे, दुर्ग में। तो दुर्ग में दो फेमस लोग हैं हमारे पास, घनश्याम सिंह गुप्त जी, घनश्याम सिंह गुप्त।
और दूसरा अपन को याद रखना है रत्नाकर झा। उसके बाद अगर अपन चले किसके लिए, बिलासपुर के लिए, तो बिलासपुर में हमारे पास और फेमस लोग कौन कौन से हैं आपके लिए, पहला बैरिस्टर छेदीलाल, बैरिस्टर छेदीलाल। और दूसरा अपन को याद रखना है ई राघवेंद्र राव, ई राघवेंद्र राव। उसके बाद इसी में आते हैं हमारे पास डी के मेहता जी, और इसी में आते हैं हमारे पास N R Khankhoje, N R Khankhoje. ये इतने सारे लोग रहते हैं आपके लिए। आप देखोगे राजनांदगांव से, तो राजनांदगांव हालांकि इसी दुर्ग का हिस्सा था उस टाइम में, तो यहाँ ठाकुर प्यारेलाल जी, ठाकुर प्यारेलाल जी, ये इनके द्वारा इतने सारे लोगों के द्वारा क्या किया जाता है, अपने वकालत को या फिर अपने एडवोकेट के जो काम है उससे क्या दिया जाता है, रिजाइन। उसके बाद देखे थे सरकारी सेवाओं का त्याग। अब देखिए सरकारी सेवाओं का अगर त्याग देखा जाए, सरकारी सेवाओं का त्याग, सरकारी सेवाओं का त्याग देखा जाए तो हमारे पास पहले है आपके लिए कौन, पंडित यदुनंदन, यदुनंदन प्रसाद मिश्र। ये क्या करते हैं, बिलासपुर के रहते हैं, तो रेलवे हाई स्कूल को छोड़ देते हैं, रेलवे स्कूल से क्या दे देते हैं, त्याग पत्र दे देते हैं। दूसरा, दूसरा हमारे पास रहते हैं कौन आपके लिए, काजी शमशेर खान, काजी शमशेर खान जो अभी खान साहब की उपाधि थोड़े थे, इन्होंने ऑनरेरी मजिस्ट्रेट का, ऑनरेरी मजिस्ट्रेट, मजिस्ट्रेट का पद त्याग किया। उसके बाद तीसरा, तीसरा अपन को याद रखना यहीं से किसको, बाजीराव कृदंत, बाजीराव कृदंत। नहीं, ये सरकारी सेवाओं का त्याग नहीं करते जी, ये तो अपने उसका क्या बोलते हैं, अपने विधायक पद से त्याग पत्र देते हैं, तो इसको अपन दूसरे चीजों में रखेंगे। इसको अपन देखिए, अब इसी में अपन पढ़े थे क्या, काउंसिलों का बहिष्कार या जिला परिषद का, जिला परिषद का, का बहिष्कार। और इसी में अपन देखे थे क्या, निर्वाचन का बहिष्कार या निर्वाचन का बहिष्कार। अब देखिए इसमें हमारे पास पहले व्यक्ति कौन है आपके लिए, सीएम ठक्कर साहब। और इसी के साथ रहते हैं आपके लिए कौन, पंडित रविशंकर शुक्ल जी, पंडित रविशंकर शुक्ल। ये दोनों को क्या किए थे आपके लिए, रायपुर जिला परिषद से, रायपुर जिला परिषद, नहीं जाने का निर्णय लेते हैं कि हम नहीं जाएंगे करके। लेकिन हमारे पास यही कौन रहते हैं, यादव राव देशमुख जी, यादव राव देशमुख। ये यादव राव देशमुख बोलते हैं मेरे को जाना ही नहीं है, मेरे को मुंह नहीं देखना है। रायपुर जिला काउंसिल से क्या दे देते हैं, ये त्याग पत्र दे देते हैं। उसके बाद आते हैं हमारे पास कौन, तीसरा, तीसरा में आते हैं आपके लिए बाजीराव कृदंत, बाजीराव कृदंत। ये बाजीराव कृदंत बोलते हैं कि मैं, ये आपके लिए क्या रहते हैं आपके लिए, धमतरी महासमुंद से विधायक रहते हैं, धमतरी महासमुंद से विधायक। और ये अपने विधायक के पद से क्या करते हैं, त्याग पत्र देते हैं। उसके बाद याद रखना अगला, ये हमारे पास तीन लोग हो गए। अब अगला, अगला हम लोग इसी में और क्या पढ़े थे और कौन सा इवेंट हुआ था हमारे लिए, देखिए राष्ट्रीय विद्यालयों की स्थापना, राष्ट्रीय पंचायतों की स्थापना। अब देखिए अगर इसमें राष्ट्रीय विद्यालयों की स्थापना देखा जाए, राष्ट्रीय विद्यालयों की, सॉरी, राष्ट्रीय विद्यालयों की स्थापना, ये जो राष्ट्रीय विद्यालयों की स्थापना है ये बहुत आपके लिए विषय है, यहाँ से पूछा। पहले अपन को देखो रायपुर, तो रायपुर में आपके लिए कौन रहते हैं, वामन राव लाखे जी रहते हैं, वामन राव लाखे। ये क्या रहते हैं, इसके संचालक रहते हैं, ये इसको चलाते हैं। और यहाँ पे तीन लोग रहते हैं। अभी थोड़ी देर पहले थे एक व्यक्ति <coughs> जिसको बोले थे सेठ गोपी किशन, सेठ गोपी किशन, इन, इनके और दो सहयोगी रहते हैं, कौन, सेठ राम किशन और एक रहते हैं से, सेठ बाल किशन। ये तीनों कोई क्या करते हैं, मिलके एक भवन दान करते हैं कि आप इसी भवन में क्या करो, इनको संचालित करो, और साथ में दस हजार रुपए देते हैं, कोई दिक्कत नहीं हमको, आप सिर्फ चलाओ, हम पढ़े लिखे नहीं हैं, हम, हम पैसा कौड़ी दे सकते हैं, आप चलाओ स्कूल करके। उसके बाद याद रखना है अपन को यहाँ से दूसरा, दूसरा हमारे पास एक जगह बसता है, देखिए तो पहले जगह याद रखना रायपुर, दूसरा जगह याद रखना अपन को कहाँ पे, बिलासपुर। बिलासपुर में हमारे पास यहाँ रहते हैं, यहाँ पे कौन आपके लिए, यदुनंदन प्रसाद श्रीवास्तव, यदुनंदन प्रसाद श्रीवास्तव जी रहते हैं। और यहीं पे रहते हैं आपके लिए बद्रीनाथ साव जी, बद्रीनाथ साव। उसके बाद याद रखना यहाँ से आपको अगला जगह याद रखना है धमतरी। तो धमतरी में याद रखना धमतरी गंगरेल डैम हम अपने किसके साथ जाते हैं, बाप के साथ। जैसे यहाँ पे तो ये आपको याद रखना धमतरी, धमतरी से याद रखना बी, बी से याद रखना बाबू छोटेलाल, बाबू छोटेलाल श्रीवास्तव, बाबू छोटेलाल श्रीवास्तव। यहाँ से आपको याद रखना ए से अजीर, सॉरी अजीर उर रहमान, तो अजीर उर रहमान को याद रखना और टिप्पी से याद रखना ठाकुर प्यारे लाल सिंह, प्यारे लाल सिंह। अब उसके बाद याद रखना अपन को अगला जगह, अगला जगह है हमारे लिए कौन सा, राजनांदगांव। राजनांदगांव, राजनांदगांव को रहेंगे सबसे पहले ठाकुर प्यारे लाल सिंह, ठाकुर प्यारे लाल सिंह। इसमें पूरा पी पी आता है, पी पी और पी, तो यहाँ से पदुम लाल पुन्ना लाल बख्शी, पदुम लाल पुन्ना लाल बख्शी, तो पदुम लाल पुन्ना लाल बख्शी को याद रखना और यहीं से याद रखना पन्ना लाल ठाकुर, पन्ना लाल ठाकुर, ये इन लोग को याद रखना है। तो ये हमारे पास क्या होता है, राष्ट्रीय विद्यालयों की स्थापना। अगला अगला हम लोग पढ़े थे इसी में क्या, राष्ट्रीय पंचायतों की स्थापना, राष्ट्रीय पंचायतों की स्थापना, राष्ट्रीय पंचायतों की स्थापना। राष्ट्रीय पंचायतों की स्थापना में हमको या, याद रखना है यहाँ से। देखिए भाई हमारे पास दो जगह है, एक पहला जगह कौन सा है आपके लिए रायपुर और दूसरा जगह कौन सा है आपके लिए धमतरी। अगर बात किया जाए रायपुर में, तो रायपुर में आपके लिए जो इसके जो स्थापना करता है उसमें आता है जे के डागा, या इन्हीं को बोला जाता है जसकरण डागा, तो जसकरण डागा, ये इनको याद रखना है जी। उसके बाद याद रखना है हमको धमतरी, तो धमतरी में कौन है हमारे लिए, तो धमतरी में हमारे लिए कौन आपके लिए बाजीराव कृदन जी, बाजीराव कृदन। तो ये आपके लिए धमतरी में आपके लिए क्या करते हैं, राष्ट्रीय विद्यालयों की स्थापना। अब देखिए अगला अपन देखे थे क्या, खादी प्रचार, खादी <clears throat> खादी प्रचार प्रसार। अब देखिए खादी का प्रचार प्रसार एकदम आसान है। देखो पहला जगह है आपके लिए रायपुर, दूसरा जगह है आपके लिए कौन सा, धमतरी, तीसरा तीसरा जगह है हमारे लिए कौन सा आपके लिए राजनांदगांव, तीसरा जगह है आपके लिए बिलासपुर, और चौथा जगह है आपके लिए कौन सा, रतनपुर। अब देखिए एकदम सरल है, एकदम सरल। रायपुर में याद रखना है अपन को ए बी, धमतरी में याद रखना है अपन को बी सी, बिलासपुर में याद रखना है डी डी टी, और उसको अपन रतनपुर का अपन को याद है पहले। देखो रायपुर, रायपुर में कौन होती है, अंजुम बेगम, अंजुम बेगम। ये जो अंजुम बेगम जी रहती है यह क्या करती है, खादी प्रदर्शनी लगाती है, खादी का प्रदर्शनी। ये यहाँ बीसी बीसी से याद रखना आपके लिए बाबू छोटेलाल श्रीवास्तव, बाबू छोटेलाल श्रीवास्तव। बाबू छोटेलाल श्रीवास्तव यहाँ से क्या करते हैं आपके लिए, बाबू छोटेलाल श्रीवास्तव ये आपके लिए क्या करते हैं, खादी प्रचार केंद्र स्थापित करते हैं, खादी प्रचार केंद्र इसकी स्थापना करते हैं। यहाँ पे डीटी, डीटी से याद रखना अपन को देवता दीन तिवारी, देवता दीन तिवारी। ये देवता दीन तिवारी जी क्या करते हैं आपके लिए, खादी भंडार केंद्र खोलते हैं, खादी भंडार केंद्र। उसके बाद याद रखना रतनपुर के अंतिम रतनपुर कलचुरी शासक कौन थे आपके लिए, रघुनाथ मिश्र। तो यहाँ से याद रखना रघुनाथ सिंह थे ना, तो अपन को याद रखना यहाँ से पंडित रघुनाथ मिश्रा। इन्होंने क्या किया आपके लिए, चरखा प्रचार, चरखा प्रचार, ये इतना काम किया। तो देखिए ये हमारे लिए क्या हुआ आपके लिए, खादी के लिए। आपको हर एक प्रश्न 1920 में दो नंबर में आपको इंडिविजुअल पूछ सकता है, चार नंबर में आपको इंडिविजुअल पूछ सकता है। अब देखिए अगला अगला इसी में हम लोग और क्या इवेंट देखे थे आपके लिए, खादी प्रचार हो गया, राष्ट्रीय। अब गोवध निषेध देखते हैं, गोवध निषेध। अब देखिए इसी में अगर आप देखें क्या आगे बढ़े क्या, सॉरी सॉरी सॉरी, ये इधर देखिए गोवध निषेध, गोवध निषेध कार्यक्रम। तो गोवध अपन कि, किसी गाय को कटते हुए दे सकते हैं क्या, नहीं, तो देखते किससे हैं अपन, नैन से, तो आंख से देखते हैं, तो अपन को याद रखना महंत नैनदास। इन्होंने पहला सामूहिक मतलब ग्रुप में सामूहिक संगठित प्रयास किया, एक साथ हो गए, संगठित प्रयास किया ये। उसके बाद अपन पढ़े थे यहीं से क्या आपके लिए अस्पृश्यता निवारण, अस्पृश्यता निवारण, तो अपन को याद रखना अस्पृश्यता निवारण। तो ये अस्पृश्यता निवारण मतलब अनटचेबिलिटी को बोल रहा है। तो यहाँ पे रहते हैं हमारे लिए पंडित छबीलाल, पंडित छबीलाल चौबे। तो ये अपन को याद रखना पंडित छबीलाल चौबे जी को। ये पंडित छबीलाल चौबे क्या करते हैं, 21 दिन का उपवास रखते हैं। तो देखिए <clears throat> तो इस प्रकार <coughs> हमारे साथ इतने साथ क्या हुए, इवेंट हुए। तो देखिए प्रश्न अपन चालू करेंगे कहाँ से, देखो आंसर राइटिंग लिखना एक अपने आप में एक स्किल है जी, कला है, तो बहुत ध्यान से समझना है। अपन यहाँ से चालू करेंगे कि 1920 में असहयोग आंदोलन का प्रारंभ हुआ, जिसका प्रत्येक प्रभाव या स्पष्ट प्रभाव या व्यापक प्रभाव छत्तीसगढ़ में भी दिखाई देता है, जिसमें छत्तीसगढ़ में उपाधियों का अंत किया गया, वकालतों का त्याग किया गया, सरकारी सेवाओं का त्याग किया गया, राष्ट्रीय विद्यालयों की स्थापना की गई, राष्ट्रीय पंचायतों की स्थापना की गई, खादी प्रचार प्रसार केंद्र आपके लिए आए, गोवध निषेध कार्यक्रम चलाया गया, अस्पृश्यता निवारण आया, मद्यपान निषेध और जिला परिषदों का बहिष्कार एवं चुनाव का बहिष्कार आदि आपके लिए कार्यक्रम किए गए।
पहला पैरा। दूसरा पैरा से अपन क्या करेंगे, एक एक ठो को क्या कर दे, एक्सप्लेन कर दे, ये हमारे लिए आराम से आठ पैरा बन जाएगा। और हमको अगर वो पंद्रह नंबर में पूछ रहा है तो हम सात पैरा लिख देंगे, लास्ट में उसके एक नंबर के लिए क्या कर दे, निष्कर्ष या इसका कुछ विशेष करके लिख दो, स्पेशल करके। वो बोल सकते हैं कि छत्तीसगढ़ में इस प्रकार आपके लिए देखेंगे कि असहयोग आंदोलन से का व्यापक प्रभाव छत्तीसगढ़ में पड़ा और छत्तीसगढ़ इससे अछूता नहीं रहा, और इतने सारे प्रभाव के वजह से छत्तीसगढ़ में आपके लिए जो स्वतंत्रता सेनानी है उनकी भागीदारी आपके लिए किसमें, राष्ट्रीय आंदोलन में बढ़ी। ऐसा करके अपन एक लाइन अलग से विशेष करके नोट करके लिख सकते हैं। ठीक है जी। अब देखिए अगले प्रश्न के लिए अपन को चलना है। देखिए तो चलिए अगला प्रश्न लेते हैं। अगला प्रश्न हमारे लिए ये कि आपके लिए क्या बोल रहा है, देखिए प्रश्न पहले ध्यान से पढ़ेंगे। छत्तीसगढ़ में स्वराज दल के प्रभाव की विवेचना कीजिए। मतलब ये बोल रहा है जो आपके लिए दिसंबर 1922 के बाद आपके लिए जो अधिवेशन हुआ था उसमें जो सी आर दास जी हैं, मोतीलाल नेहरू जी हैं, दोनों के दोनों डिसाइड करते हैं कि हमको क्या करना है, यहाँ से स्वराज दल बनाना है। ये स्वराज दल बनाने के इनके कुछ उद्देश्य रहते हैं। इनका उद्देश्य ये रहता है कि विधानमंडलों में हम कुछ निर्वाचित होकर इलेक्ट होकर क्या होना है, जाना है, और वहां पे जो भी आपके लिए सरकार के विरोधी, जो सरकार हमारे लिए क्या पड़ता है, गलत गलत नीतियों का निर्माण करते हैं, गलत गलत पॉलिसी मेकिंग करते हैं, उसको वहीं से क्या करना है, नल एंड वाइड करना है, उनको वहीं से क्या करना है, अवैध घोषित करना है, या उनको वहीं से क्या करना है, उसका विरोध करना है। इसलिए सी आर दास जी के द्वारा, मोतीलाल नेहरू जी के द्वारा क्या किया गया, स्वराज दल का गठन किया गया। अब यहाँ बात होती है छत्तीसगढ़ में, तो छत्तीसगढ़ में सेठ गोविंद दास जी रहते, सेठ गोविंद दास, सेठ गोविंद दास की अध्यक्षता में, सेठ गोविंद दास की अध्यक्षता में क्या होता है आपके लिए, छत्तीसगढ़ स्वराज दल का, स्वराज दल का गठन होता है। अब छत्तीसगढ़ स्वराज <coughs> दल का गठन होता है, यहाँ से अलग अलग मेंबर आते हैं। तो अगर हम देखा जाए हमको कहाँ से, यहाँ से रायपुर से, तो रायपुर से यहाँ देखेंगे हमारे पास कौन रहते हैं, पंडित रविशंकर शुक्ल जी, पंडित रविशंकर शुक्ल जी। और यहीं से हमारे पास रहते हैं आपके लिए कौन, शिवदास डागा जी, शिवदास डागा। उसके बाद याद रखना है अपन को कहाँ से, बिलासपुर से। तो अगर अपन बिलासपुर आए तो बिलासपुर में अपन को आएंगे तो बिलासपुर में हमको याद रखना है, ये देखिए बिलासपुर, बिलासपुर में हमारे पास कौन है आपके लिए, ई राघवेंद्र राव, ई राघवेंद्र राव। और दूसरा याद रखना हमको यहीं से क्या, बैरिस्टर छेदीलाल। तो ये हमको याद रखना है बैरिस्टर छेदीलाल। उसके बाद याद रखना है हमको दुर्गा, दुर्गा से याद रखना है अपन को किसको, घनश्याम सिंह गुप्त, घनश्याम सिंह गुप्त। और अपन को याद रखना है यहाँ से आपके लिए क्या, आपके लिए राजनांदगांव। तो राजनांदगांव, राजनांदगांव से याद रखना अपन को क्या, यहाँ से ठाकुर प्यारेलाल जी।
ठाकुर प्यारेलाल सी। अब ये लोग रहते हमारे पास। यही क्या होता है, एक और समिति का गठन होता है, उस समिति का नाम रहता है सेवा समिति, सेवा समिति, सेवा समिति सत्याग्रह, सत्याग्रह संस्था। ये एक संस्था होती है। इस संस्था में हमारे पास दो तीन लोग होते हैं। तो सबसे पहले याद रखना अपन को किसको, खूबचंद, डॉक्टर खूबचंद बघेल जी को। तो डॉक्टर खूबचंद बघेल जी रहते हैं। इसी में हमारे पास रहते हैं आपके लिए कौन, घनश्याम सिंह गुप्त जी, घनश्याम सिंह गुप्त जी। और इसी में हमारे पास रहते हैं आपके लिए कौन, घनश्याम सिंह गुप्त जी। उसके बाद इसी में रहते हैं हमारे पास सर्वदत्त वाजपेयी जी। ये क्या करते हैं, ये प्रचार प्रसार के लिए काम करते हैं। किसके लिए, आपके लिए छत्तीसगढ़ स्वराज दल के प्रचार प्रसार के लिए काम करते हैं। सेवा समिति, सत्याग्रह संस्था या संस्थान। इसमें यह कुछ प्रमुख मेंबर होते हैं जो आपके लिए कुछ प्रमुख आपके लिए सदस्य रहते हैं, इनको याद रखना। अब देखिए हमारे पास क्या होता है, इलेक्शन होता है। तो 1923 में क्या होता है आपके लिए, इलेक्शन होता है। तो 1923 से 1926 के बीच देखा जाए तो छत्तीसगढ़ से चार लोग, मतलब पंडित रविशंकर शुक्ल जी, ई राघवेंद्र राव, बैरिस्टर छेदीलाल और घनश्याम सिंह गुप्त जी, ये चारों के चारों लोग क्या होते हैं, यहाँ से निर्वाचित होते हैं। ठीक है जी। तो हमको याद रखना है, यहाँ से हमको प्रश्न पूछा था कि छत्तीसगढ़ में स्वराज दल के प्रभाव की विवेचना कीजिए, तो हम इस प्रश्न को ऐसे फ्रेम कर सकते हैं कि जैसे दिसंबर 1922 में आपके लिए क्या होता है, अधिवेशन होता है। उसके बाद आपके लिए मोतीलाल नेहरू और आपके लिए <coughs> जी आर दास जी के द्वारा आपके लिए स्वराज दल का गठन किया जाता है, जिसका व्यापक प्रभाव छत्तीसगढ़ पे भी पड़ता है। और छत्तीसगढ़ में सेठ गोविंद दास की अध्यक्षता में स्वराज दल का गठन किया जाता है, जिसमें प्रमुख मेंबर आपके लिए प्रमुख सदस्य के रूप में पंडित रविशंकर शुक्ल जी, शिवदास डागा जी, ई राघवेंद्र राव, बैरिस्टर छेदीलाल, घनश्याम सिंह गुप्त और ठाकुर प्यारेलाल जी थे। छत्तीसगढ़ में आपके लिए छत्तीसगढ़ स्वराज दल के प्रचार प्रसार के लिए से, सेवा समिति सत्याग्रह संस्था का स्थापना किया गया था, जिसमें आपके लिए प्रमुख आपके लिए सदस्य खूबचंद बघेल जी, घनश्याम सिंह गुप्त जी, सर्वदत्त वाजपेयी जी थे। तथा 1923 में आपके लिए स्वराज दल का क्या, 1923 में आपके लिए मध्य प्रांत विधान परिषद में क्या होता है, चुनाव होता है, जिसमें आपके लिए पंडित रविशंकर शुक्ल जी, ई राघवेंद्र राव, बैरिस्टर छेदीलाल और घनश्याम सिंह गुप्त जी क्या हुए, निर्वाचित हुए। तो हमको इस प्रश्न को इस प्रकार से आपके लिए क्या करना है, खत्म करना है। ठीक है जी। तो ये है आपके लिए, आपके लिए वीडियो चौथा। यहाँ से हम देखते हैं आपके लिए बहुत सारे ऐसे चीजें हैं, मैंने आपको कोशिश किया कि बेहतर ढंग से पढ़ा पाऊँ कि आप इतिहास इसको अच्छे तरीके से लिख सके। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय जोहार और जय छत्तीसगढ़।